एस्चेसर महराष्टरा में संद चोकमेला और संद शोयारभी का ऐसे ही ब्रामधी करन किया गया है। हाँ जी, वो बिल्कुल सही कहा है आपने, हम लोग उस पर उनका भी जो इतिहां से वो भी ले आएंगे सामने। नहीं कर सकते हैं। उनके DNA में है न ये बाते, आज भी सामने दिख रही हैं। आज भी आप सत बात कहने पर जो है वो गाली को लोज कर रहा है। तो इससे तो यही पता चल रहा है न कि आज भी उसी DNA में घुसा हुआ है। वही उसके तेवर है। सोसल जस्टिस जो है वो क्या लिखते हैं आडानी का असली दुस्मन बागिश्वर धाम वाला है क्योंकि सब कुछ जानते हुए भी नहीं बताया कि आडानी कब डूबने वाला है वार पाखर्ण जय सविधान हाँ जी सोसल जस्टिस बहुत खुबसूरत बात आपने लिखी ह वो पोगा पंडा जो है अपने लोगों को ही बेवकूब बना सकता है कोरोना का उसको पता नहीं चला यहां आडानी जो है उपर से तीसरे दूसरे नमबर से पहुँच गए 15 नमबर अभी इतने लुड़क गया है सातवे से सीधे 15 पहुँच गया है बताईए इतना बड़ से यहां पर आर डॉक्टर रेवेंविंग यहां लिख रहे हैं पूरी संकराचारिया अलो उपनिशद इस सास्त्र सम्मत हाँ पूरी का संकराचारिय ने यह बात कही है कि अलो उपनिशद जो है वो सास्त्र सम्मत है कुछ लोग आकर रो रहे थें आचा यह क्या लिख रहे कि अल्ला इज संस्क्रीत व्रड आफ पावर एक्सेप्ट मुहम्मद एन नमाज बोथ आर सास्तर संबत आच्छा जी यह देख लीजिये पूरी का जो वो है संकराचार्य जो है वो अल्लोपनिसद में उसको संस्क्रीत में अल्ला सब्द इस्तेमाल है अब Sanskrit में बताएं इनके कोलिय है न Sanskrit की, कहीं पर Allah मिलेगा, Allah भी इनको accept हो गया, अब जैसे तड़ाना का मतलब यह सिक्छा बता रहे हैं, वैसे ही Allah का मतलब पावर हो गया, वारे वा, वा, इनको तो बुला के Nobel Prize देना चाहिए, पूरी के संगराचारिय को, तो यह आप लोग देख सकते हैं दोस्तों कि इन लोग की साफ साफ कलाई खुल रही है चाटुकारिता की इनकी गदारे की कलाई खुल रही है और ये जो है बहुजन समाज को बताते आयत हैं ये बता रहे थे कि ये लोग क्या करते थे देश गुलाम हुआते ये लोग क्या कर रहे थे ये बता बौधो के महाविहार किसने जलवाएं और बौधो का समराजे किसने खतम किया, समराट असोक का और उनका बुद्ध का पूरी संस्कृति यहां से किसने खतम की, इनके बारे में इनको नहीं पता था, साफ साफ पता चल रहा है कि नोंने मिली भगत करके भारत को गुलाम बनव आया था दोस्तों, और यहां के बहुजन लोग जब फाइट कर रहे थे हैं, तो उनको नीचा बना दिया, मिलके, यह नीचा जाती के हैं, सब यह हैं, इनको दुदकार दो, भगा दो, इनको दूर रखो, नहीं तो यह तुम पर आकरमड करेंगे, देस सत्ता फिर से मूल न और यहां पर यहां पर हमेसा याद रखेगा कि किसी भी मानो का क्रिटिस्जम यहां पर नहीं होता है, किसी भी इनसान का जो मानो है, जो अपने को मानो मानता है, उसको हम लोग क्रिटिसाइज नहीं करते हैं, उसको भाई मानते हैं, इनसान हैं, हम भी इनसान हैं, लेकिन जो धरम ले के आएगा धरम के अधार पर हम से वहिदभाव करता है तो उसका तो क्रिटसाइज होगा वो वो इनसान नहीं रहा ना फिर उस जाती का हो गया हो। तो हम लोग हमेसा स्वागत करते हैं कि जो धर्म पिहीन है जो जो भी धरम से बाहर निकल कर उसे उपर हो के सोच रहा है तो हमने हमेशा उसका स्वागत किया है तो हम लोग जो है अच्छा हिंदू जो आपने कहा है भारत में कोई हिंदू-ंदू है नहीं यहां का पूरा ओफिश्यल गजट-फजट सब चीज़ उठायकर देख लिजए यहां पे हिंदू-ंदूजब नाम की कोई चीज़ नहीं है अफिश्यल हमारे constitution में यह word नहीं है हिंदूजब तो हमारे constitution में वो क्या नाम है हिंदू-स्तानी या इस तरह के जो सब्द करते हैं वो नहीं आया है भारत कहा गया है तो लोग क्या कर रहे हैं कि आजकल हिंदू-हिंदू-जब कहा गया धिरे से हिंदू-स्तानी भी कह रहे हैं तो यह पूरा एक प्रोपगंड़ा है भारत देश है हम लोग का यहां के जितने भी हम लोग हैं वो भारत के लोग हैं हम भारतियां हैं, भारतियां कहा गया है, तो यह चीज है, लेकिन जब धर्म के कोई चस्मा से देखता है, भेदभाव करता है, तो फिर वहाँ पर कंडिशन अलग हो जाती है, अच्छा चलें, आगे बढ़ते हैं, देखें, और खोनाए हैं यहाँ पर, हिस्टरी क्लियर अप आये हैं, और अभिलास जो है, वो लिख रहे हैं, अभी भी प्रामण समराट और इंटेलिजेंट होता है, अभी भी ब्रामः स्मार्ट और इंटिलिजेंट होता है मंदिर जाने वाला बहुजन ताड़न का अधिकारी होता है देखें अभी भी लिखें हैं ये बात कि आज भी ब्रामः जो है वो स्मार्ट होता है इंटिलिजेंट होता है और बहुजण लोग अभी भी जा रहे हैं मंदिर में इतना गाली दिया लोगों ने ध्रमगरंद नहीं पड़ा फिर उसके मंदिर में फंस गयें और ये फंस आया गया है पूरा लमबे समय से इनको फंस आया गया ताकि ये फंस सके आच्छा देखें ये जो अभी पूछ के गए है ना हिस्ट्री के लिए आप जो सवाल कर रहते कि जिन्ना के पिता पर दादा या दादा जो भी हिंदू थे कि नहीं है कि उनके पिता हिंदू मतलब वो ब्रामहड से है यहाँ कि वो या तो ब्रामहड होंगे या क्या होंगे हिंदू कहने का मतलब यह नहीं है मेरा कि उसके पिता जो है वर्ण व्योस था कि ब्रामहड नहीं रहे होंगे तो वो कनफ्यूजन दूर कर लीजेगा फिर यहाँ पे कि रिलीजन और पॉलिटिक सेपरेट यहां लिखते हैं धरम भगवान के चक्र से बाहर आकर सब सरकस ल लेकिन पॉलिक उल्टा समझ लेती है सरकेजम है बैसिकली इन्होंने सरकेजम किया है कि अगर लोगों को ऐसा लगता है कि धरम से और इन जंजालों से इन धूरतई से बाहर निकाल दिया जै तो उनको लगता है कि बढ़ा खराब हो जाएगा कुछ ऐसा है जैसे उनके सर के उपर से कोई छत निकल गई हो ऐसा उनको लगता है पर वो सही नहीं है अच्छा यहां पर शीड जी जो है वो लिख रहा है I have doubt about सिखिजम 2 After the battle of Chamkaur Govind Singh writes Jafar Nama Govind Singh writes Jafar Nama to Aurangjev in which he phrases Aurangjev and says that he Govind Singh is a idol breaker not idol worshiper Idol breaker अच्छा यह उन्होंने लिखा था है मैं idol breaker हूँ not idol worshiper ओके जी अगर यह वाला जो बात सही है कि उन्होंने ऐसा लिखा था तो यह चीज वो लेटर फिर पूरा निकालना पड़ेगा उससे और भी information आ सकती है कि यह क्या बात है ओके शुक्रिया आपका CDG information share करने के लिए मतलब इसमें यहाँ यह पता रहे हैं कि जो चमकौर हुआ था लड़ाई हुआ था तो उन्होंने गुरू कोविन सिर्फर नामा लिखा था और उसमें ऑंगरजेब से कहा था कि वो जो मूर्तिया होती है आइडल ब्रेकर उसको तोड़ते हैं वो आइडल मूर्ति पूजक नहीं है उन्होंने ऐसा लिखा था यह CDG बता रहे है